वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने जो टॉपिक स्टार्ट किया था, ऑलमोस्ट जो उसका इंट्रोडक्शन था, जिसमें हमने बात करी थी कि ज्वालामुखी से निकलने वाले पदार्थ ये कौन-कौन से होते हैं। तो ये तीन प्रकार के होते हैं जो हमने लास्ट वीडियो में भी बात करी थी। एक है आपका गैस और जलवाष्प, दूसरा है आपका विखंडित पदार्थ और तीसरा होता है लावा। सो यहीं से आज के इस वाले टॉपिक को हम स्टार्ट करेंगे। आगे बढ़ें इससे पहले एक चीज़ आपको बता दूं कि ये जो आप वीडियो देख रहे हो ये 780 पेजेस का जो study for civil services का material है, इस पर बेस्ड ये वीडियो है। और अगर आप चाहें इस पीडीएफ को परचेस करना तो इसके लिए आपको ऑफिशियल नंबर्स जो हैं study for civil services के उस पर कॉन्टैक्ट करना है। नंबर्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां पर जाकर उनसे बात कर सकते हैं, ठीक है। और पूछ सकते हैं कि क्या प्रोसेस है, कैसे आप परचेस कर सकते हैं, कितना फ़ी पेमेंट करना होगा। They will let you know कि क्या मतलब सब कुछ है इसके बारे में। बहरहाल फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आप लोग कवर अप करना चाहें तो यहाँ पर मेरे साथ बने रहिए और डेली बेसिस पर जो ये वीडियोज़ आ रहे हैं इनको देखते रहिए। आगे बढ़ें इससे पहले एक बात और कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं गैस और जलवाष्प।
दोस्तों आज के इस वाले वीडियो को शुरू करें इससे पहले एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आप लोगों को सूचना देनी है। ये जो आप देख रहे हो ये प्ले स्टोर है, यहाँ पर आपको study for civil services search करना है। इसमें जब आप ओपन करोगे तो आपको रजिस्ट्रेशन एक बार करना होगा, अपने आप फ़ोन नंबर से सिंपली कर सकते हो। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि यहाँ पर आप पेड कोर्स के सेक्शन में जाओगे, पेड कोर्स में सेक्शन में जब आप क्लिक करोगे यहाँ पर सर्च बार दिया हुआ है। यहाँ पर सिंपली अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो पीईटी की तो यहाँ पर आप पीईटी टाइप करो। जब आप सर्च करोगे तो यहाँ पर नीचे आपको ये दिखेगा जिसमें दोनों भाषाओं में आप UP triple S C PET की फुल लेंथ की जो टेस्ट सीरीज़ है उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें सारे टेस्ट आपको मिलेंगे और बाइलिंगुअल मिलेंगे, सबसे बड़ी चीज़ ये है, ठीक है। और इस कोर्स का जो फीस है ये मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये है। पूरे इस कोर्स में जैसा आपका पेपर आता है उसी पेपर के अकॉर्डिंग पंद्रह आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे, दस मिलेंगे फुल लेंथ टेस्ट, ठीक है। और टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ में पचास सवाल होंगे, यानी कि अगर आप देखो सो पंद्रह की जब आप पचास से मल्टीप्लाई करोगे तो सेवेंटी फाइव मतलब साढ़े सात सौ क्वेश्चन आपको यहाँ प्रोवाइड किए जाएंगे। फुल लेंथ टेस्ट की बात करें तो जो आपका फुल लेंथ टेस्ट होगा उसमें ऑब्वियसली बात है हंड्रेड क्वेश्चन का होगा और उसका जैसे मैंने आपको नंबर बताया कि दस फुल लेंथ टेस्ट आपको मिल रहे हैं। ये सब कुछ आपको मिल रहा है मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में। और जैसा आपको पता है कि study for civil services का अभी तक का जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है वो यूपी के किसी भी एग्जामिनेशन में किसी भी कोचिंग के आप कंपेयर कर लो बेहतरीन रहा है। सो आप इसको यहाँ पर तुरंत ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिंपली जैसा मैंने आपको बताया प्लेलिस्ट उसमें जाना है प्ले स्टोर में, वहाँ पर जाके study for civil services के एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है और उसमें रजिस्ट्रेशन कराना है। दूसरी बात, अगर आप लोग समीक्षा अधिकारी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो सो ऊपर आप सिंपली यहाँ पर टाइप करो, जस्ट अ सेकेंड,
यहाँ पर आप टाइप करो आर ओ, ठीक है, और यहाँ पर आप क्लिक करो, देन यू विल गेट कि R O A R O के लिए जो आपका हिंदी वाली टेस्ट सीरीज़ है मात्र उनचास रुपये में आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है। और इसमें जो आपको मिलेगा वो क्या कुछ मिलेगा देखो, ये मतलब बेहतरीन इनिशिएटिव है। जैसा आपका पेपर का पैटर्न है, दस-दस, अ, क्वेश्चन का, जिसमें विलोम शब्द है, अ, वाक्य और जो वर्तनी उसकी अशुद्धि और वो सब चीज़ें, ठीक है। इसके अलावा अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये सब कुछ इसमें आपको 19 पीडीएफ प्रोवाइड किए जाएंगे उनचास रुपये में, मात्र फोर्टी नाइन रुपीज़ में। सो इससे बेहतर और आप क्या लोगे, ठीक है। 19 पीडीएफ प्रोवाइड की जाएंगी और इसमें आपका हर टॉपिक की 3 पीडीएफ रहेंगी, जो आपके 6 टॉपिक हैं, 6 के 6 टॉपिक में हर एक पर्टिकुलर टॉपिक के आपको 3 पीडीएफ प्रोवाइड किए जाएंगे। इस तरीके से आप इसको यहाँ पर, अ, ज्वाइन कर सकते हो मात्र उनचास रुपये में। सो ये मुझे आपको सबसे पहले यहाँ पर बताना था, तो ये चीज़ आप ज़रूर करो, इसको तुरंत ज्वाइन करो। अगर आप बीईओ की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी यहाँ पर कोर्सेज लॉन्च किए जा रहे हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश पीसीएस 2024 के लिए, राजस्थान, अ, पीसीएस की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो सबके लिए आपको यहाँ पर मिल जाएगा और एकदम जेन्युइन प्राइस में। अ, जो आपका बीपीएससी का एग्ज़ाम है, बीपीएससी के लिए यहाँ पर बाइलिंगुअल पूरा सीरीज़ दिया हुआ है। इसके अलावा ग्राम पंचायत अधिकारी के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो, जूनियर असिस्टेंट 2023 के लिए आप जो है दोनों भाषाओं में यहाँ पर, अ, कंप्लीट स्टडी मटेरियल ले सकते हैं, जिसमें आपको पीडीएफ जो है वो सिर्फ ऐप में ही डाउनलोडेबल है, मतलब अलग से आप उसका प्रिंट नहीं ले पाओगे। बट चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको इतना कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है, जैसा आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही सारी चीज़ें यहाँ पर आपको प्रोवाइड की जाएंगी। और इस पूरे कोर्स में जो आपका नया सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। और इसमें, अ, कोर्स में आपको टेस्ट सीरीज़ नहीं मिलेगी, लेकिन आपको बहुत सारा जो पीडीएफ है, मतलब जो सिलेबस है उसकी, वो सब कुछ आपको यहाँ पर दिया जाएगा। सो ये सारी चीज़ें मुझे आपको यहाँ पर बतानी थी। स्टार्टिंग में इसलिए बताना ज़रूरी था कि आप लोग कहीं आगे, अ, मतलब इसको स्किप ना कर दें या फिर आप देख ना पाएँ, कहीं ऐसा ना हो आपसे मिस हो जाए कोई चीज़, इसके लिए मैंने आपको यहाँ पर सारी चीज़ें बताई हैं, ठीक है। सो अभी जाइए प्लेलिस्ट, प्ले स्टोर में और वहाँ से जाकर सबसे पहले एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए। जो मैंने प्रोसेस बताया उस प्रोसेस से आप जाकर सिंपली इसको परचेस कर सकते हैं। बाय के बटन पर आप क्लिक करोगे, उसके बाद आगे आप,
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा। और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three
eight six double four double five. इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। की अब जब ज्वालामुखी फटता है तो उसमें से गैस और जलवाष्प निकलती है। आई होप ये आप सबको बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। अब इसमें जो जलवाष्प है ये सर्वाधिक भाग होता है। जब ज्वालामुखी का विस्फोटन होता है तो उसमें से जो निकलती है वो सबसे ज़्यादा क्या होती है आपकी जलवाष्प। इस पॉइंट को याद रखना है, एग्जामिनेशन में ये एग्जैक्टली ऐसे ही पूछा गया था कि कौन सा पदार्थ है जो सर्वाधिक मात्रा में निकलता है, तो वो क्या है आपका जलवाष्प। इसके बाद आगे हम बात करें इसमें गैसों की। सो हाइड्रोजन सल्फाइड हो गई, कार्बन सल्फ कार्बन डाइसल्फाइड हो गई, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हो गया, ammonium chloride, carbon dioxide, nitrogen और सल्फर डाइऑक्साइड, ये अलग अलग तरीके की गैसेस हैं जो इससे निकलती हैं। इसके बाद लावा की बात करें, लास्ट जो वीडियो था उसमें हमने लावा और मैग्मा दोनों के बारे में बात करी थी कि मैग्मा क्या होता है जब तक वो पृथ्वी के अंदर है, विस्फोट हुआ उसके बाद वो मैग्मा बाहर आया तब उसको क्या बोला जाता है, लावा बोला जाता है। सो तरल और तप्त मैग्मा जब धरातल पर पहुंचता है तब वो क्या कहलाता है, लावा। जब तक धरातल पर नहीं आता है तब तक क्या कहलाता है, वो मैग्मा कहलाता है। लावा होते हैं दो तरीके के, एक है आपका क्षारीय लावा यानी कि बेसिक लावा और दूसरा है आपका एसिडिक लावा या फिर अम्लीय लावा। सो, जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी, क्षारीय लावा की, तो इसकी प्रॉपर्टीज़ आपको पता होनी चाहिए कि ये गहरा, मतलब इसका रंग जो होता है वो कैसा होता है, गहरा होता है, ठीक है, गहरे रंग का ये तरल होता है और इसमें सिलिका की मात्रा कम होती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको एज इट इज़ आप अपने माइक्रो नोट्स में शामिल कर सकते हैं कि सिलिका की मात्रा क्षारीय लावा के अंदर कम होती है। घनत्व की बात करें तो घनत्व कैसा होता है, अधिक होता है और इसमें मेनली लोहा, मैग्नीशियम और चूना पत्थर पाया जाता है। अम्लीय लावा की बात करें तो ये हल्के पीले रंग का होता है और इसमें सिलिका की मात्रा अधिक होती है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है सिलिका के बेस पर इन दोनों में कि एक में ज़्यादा है दूसरे में कम है। क्षारीय में कम होती है सिलिका की मात्रा और अम्लीय में ज़्यादा होती है। कलर डिफरेंस तो हमने देखा ही। अब ऑब्वियसली बात है जब सिलिका की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो वो जो लावा होगा कैसा होगा, गाढ़ा होगा, घनत्व इसका कम होता है, ये पॉइंट याद रखिएगा। इसमें मेनली सोडियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम और फिल्सपर ये जो हैं पदार्थ पाए जाते हैं। सो ये दोनों में जो डिफरेंस है क्षारीय और जो आपका अम्लीय लावा है, इनका डिफरेंस को ज़रूर याद रखना है। मूव ऑन करते हैं आगे। इसके बाद अगले पॉइंट की बात करें, ये है आपका डाइक। अब डाइक क्या होते हैं, ये अगर हमारा धरातल है, अब धरातल में क्या हो रहा है, नीचे जो हमारा ज्वालामुखी का जो नीचे वाला पार्ट है जिसमें मैग्मा है, अब ये इसके समकोण जब उठती हैं, मतलब मैग्मा ऊपर आता है तो ये ऑलमोस्ट समकोण के उसमें ऊपर उठता है जो मैग्मा, और ये यहीं पर ठंडा हो जाए। सो इस तरीके का कोई जो क्रिएशन होगा वो क्या कहलाएगा आपका डाइक।
सो जब लावा का प्रवाह दरारों में धरातल के लगभग समकोण होता है और अगर यह अव, इसी अवस्था में ठंडा हो जाए तो एक दीवार की भांति संरचना बनती है और इसी संरचना को क्या कहते हैं? डाइक कहते हैं। वेस्टर्न महाराष्ट्र की बात करें तो उसमें जो अंतर्वेदी अग्नीय चट्टानें हैं, इग्नियस रॉक्स हैं, उसकी मतलब वो इसी आकृति में बहुतायत में पाई गई हैं। ज्वालामुखी उद्गार से बने डेक्कन ट्रैप के विकास में डाइक उद्गार की जो वाहक है वो समझी जाती है, मतलब इसका जो मेन वहाँ पर रोल रहा है। इसके बाद अगला पॉइंट हम ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं कि ज्वालामुखी विस्फोट से सबसे ज़्यादा जो गैस निकलती है उसमें क्या है आपका जलवाष्प, और कौन-कौन सी गैसेस निकलती हैं उनको ऑलरेडी हमने देखा हुआ है। इसके बाद आगे यहाँ पर हम बात करेंगे जिसमें प्लूटोनिक अथवा पातालीय चट्टानें और अधिवितलीय अथवा मध्यवर्ती चट्टानें, इनको पढ़ते हैं। सो पातालीय चट्टानों की बात करें तो ये अंदर ही जो जम के क्रिएट होती हैं रॉक्स उसकी बात हो रही है, और मध्यवर्ती चट्टानों की बात करें तो ये ऑलमोस्ट ऊपर तक आ जाते हैं। इसके बाद अगले पॉइंट की बात करें तो ये है आपका क्रेटर ज्वालामुखी। ये शंकु के ऊपर सामान्यतः मिलने वाले कीपाकार गर्तनुमा आकृति है और इसमें जलभराव के कारण क्रेटर झील इसका निर्माण होता है। एग्जाम्पल क्या है इसका आपका महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में जो लोनार झील है वो इसी का एक एग्जाम्पल है। इसके बाद अगले की बात करें तो ये है आपका कॉल्डेरा क्रेटर का ही जो है अधिक विस्तृत रूप होता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो ये आपका उतोष्ण या गीज़र, ये गर्म जल के ऐसे स्रोत हैं जिसमें समय-समय पर गर्म पानी जो होता है या फिर गर्म जल की फुहारें निकलती रहती हैं। जैसे अगर हम बात करें येलो नेशनल पार्क की तो वहाँ पर ओल्ड फेथफुल गीज़र, ये इसका एक एग्जाम्पल है। इसके बाद धुआं, धुआरे ज्वालामुखी क्रिया के अंतिम अवस्था के प्रतीक हैं। इसमें गैस व जलवाष्प निकला करता है और इसमें जो है गंधयुक्त धुआरों का सोलफारा भी इसको कहा जाता है। ठीक है, सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। आई होप ये वाला सेशन आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे बात करेंगे इसके और जो पॉइंट्स हैं उसके बारे में, मतलब अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा इसमें हम भूकंप को देखेंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में यहाँ से देखने को मिल सकता है। सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye. Channel को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks a lot.